Hello everyone, welcome to my channel. तो हमने लास्ट पार्ट में देखा था कि जो उसके लवर्स के साथ था वो कोई और नहीं, उसका ब्रदर है, जिसे सीईओ देखकर खुश शॉक्ड रहता है कि यार ऐसा ब्रदर होता है क्या। तो हम लोग आगे का पार्ट शुरू करते हैं, जहाँ बस उसकी फैमिली, ऑब्वियसली फैमिली रहेगी तो कुछ ना कुछ बातें करेंगे। उनके फैमिली बस बोलते रहते हैं, उसके फादर बोलते हैं कि तुम इतने लेट क्यों हुए हो, तुम्हें क्या हमेशा गलत काम करना ही पसंद है क्या, और तुम्हारी बॉडी से ओमेगा फेरोमोन्स की स्मेल क्यों आ रही है। उसका ब्रदर बोलता है कि I am sorry father, वो क्या है ना, मेरे पीछे एक ओमेगा पड़ा हुआ है जो मुझे चाहता ही नहीं है दूर होना, इसी वजह से मैं लेट हो गया हूँ। तो उसकी मदर बहुत खुश हो जाके बोलती है कि वो रियली, वैसे भी मेरा इंसुक बेटा तो बहुत ही प्यारा है, तो तुम बताओ कब शादी कर रहे हो क्या। वो पार्टनर बहुत ही खूबसूरत है, पर उसकी माँ को कौन बताएगा कि उसका नालायक बेटा किस टाइप का पर्सन है। और उसका बेटा जो रहता है मिस्टर सीईओ को देखते हुए बस मुस्कुराता रहता है, बोलता है कि हाँ इसकी कोई ज़रूरत नहीं है माँ, वैसे भी मैं उसको सिर्फ डेट कर रहा हूँ, जब मैं बोर हो जाऊँगा तो मैं उससे दूर चला जाऊँगा। तो ये सब बातें सुन के सीईओ बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड फील करते रहते हैं कि ऑब्वियसली कोई फ्रस्ट्रेटेड फील करता रहेगा कि आप जिसे लाइक कर रहे हो उसे पर्सन कोई और लाइक करेगा और उसको इस तरीके से ट्रीट करता रहेगा। वो वहाँ से उठ के चला जाता है रेस्ट रूम, जहाँ पर से उसका भाई पीछा करते हुए आ जाता है, एनोइंग पर्सन बोलना चाहिए। और वो अपने ब्रदर को बोलता है कि long time no see brother, oh right, मैंने आपको लास्ट टाइम बाहर पे देखा था, मतलब ये बहुत ही बड़ा सरप्राइज़ था कि मैंने आपको देखा, वैसे मुझे इंट्रोड्यूस कराने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी आपकी वजह से। उसका भाई उसका साइड ध्यान नहीं देता रहता है और वो फिर उसको टेंशन पाने के लिए बोलता है, देखो बिल्कुल बुरा मत मानो, ऐसा होता रहता है, यदि आप किसी को प्यार करो ज़रूरी नहीं है कि वो आपको प्यार करें। तो जो सीईओ रहते हैं वो अपने भाई को हटाते बोलते हैं कि वैसे भी तुम्हारे बॉडी से बहुत ही अजीब स्मेल आ रही है, दूर हटो मुझसे। उसका भाई बोलता है कि ओह सॉरी भाई, तुम्हें बहुत डिस्कस्टिंग फील हो रहा होगा ना कि तुम्हारा एक ओमेगा फेरोमोन्स किसी और अल्फ़ा के अटैच में आ गया है। तो उसका ब्रदर बोलता है कि नो I am sorry, मुझे पता है कि तुम बचपन से बास्टर्ड हो और अब तो कुछ ज़्यादा ही बास्टर्ड हो गए हो। तो उसका भाई सुन के बोलता है क्या कहा तुमने, तो वो फिर से रिपीट करता है, मैंने कहा तुम बचपन से ही बास्टर्ड हो पर अभी कुछ ज़्यादा ही हो गए हो। उसका भाई गुस्से में कहता है कि हे जैकमान, तुमने क्या कहा मुझसे। हाँ, उसका ब्रदर बोलता है कि मैंने कहा मिसरेबल बास्टर्ड, क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है, और उसका पीछा करने लग जाता है। जहाँ पर उन दोनों का शोर उसकी मदद सुन लेती है, बोलती है कि मैं तुम लोग का बहुत टाइम से वेट कर रहा हूँ, क्या कर रहे थे तुम लोग। और उसका छोटा भाई वहाँ से तो साइड हो जाता है, पर ऑब्वियसली उसके बड़े भाई को सुना रहा था। तो उसकी मदर बोलती है क्या कर क्या रहे थे तुम दोनों, तुमको समझ आ रहा है अंशु को जो चाहिए उसे दे दो ना, क्या तुम थोड़े से भी रिस्पॉन्सिबल नहीं हो सकते हो, तुम उसके बड़े भाई हो। और यहाँ पर हमें कुछ तब सस्पेंस लगता है बट वो दिखाया नहीं जाता है।
और ये बात सुन के मिस्टर जो जैकवान है वो बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं, उसको बहुत ही अजीब फील होता है। वापस से अपने होटल रूम में आ जाते हैं, जहाँ पर बटलर यानी कि सीईओ आ जाके बोलता है कि एक्सक्यूज़ मी सर, जितने भी वेडिंग अटेंड किए थे उनके लिए गिफ्ट रिटर्न गिफ्ट है, यहाँ पर मैंने रख दिया है। और मन में सोचता है कि पता नहीं सर को क्या हो गया है, वो आधे शादी में ही उठ के आ गए, कुछ प्रॉब्लम हुआ है क्या, क्या मैं उससे पूछूं कि उसका मूड कैसा है। और तभी जो सीईओ बोलते हैं कि हाँ यदि तुम्हारा काम हो गया होगा तो तुम यहाँ से चले जाओ। और यहाँ पर बटलर बोलता है एकदम सीधा सा ठीक है सर, और वो चलने जाने लगता है। फिर तभी उसको रोकते हुए बोलता है कि मिस्टर सियोयान, क्या तुम्हारा जो स्पेशल ऑफ़र है सर्विस वाला, क्या वो अभी भी अवेलेबल है? तो ये सब बातें सुन के श्रेयान का फेस एकदम रेड हो जाता है, बोलता है कि हाँ। और वो मिस्टर सी सीईओ के पास अपना कदम बढ़ाते बोलता है कि हाँ आप जितना चाहे उतना ले सकते हैं इस सर्विस को। और ऑब्वियसली जब वो लोग इंटीमेट होता रहता है तो यहाँ पर सीईओ नोटिस कर लेता है कि उसकी बॉडी अभी भी ठीक नहीं हुई है, मतलब लास्ट टाइम उन्होंने किया था इस वजह से उसको बहुत सारे सलवन हो गए हैं। तो वो बोलता है कि नहीं मैं इस तरीके से नहीं कर सकता हूँ, वैसे भी एक बीटा है ओमेगा नहीं, मेरे फेरोमोन्स का असर बिल्कुल नहीं होगा। और वो उसी टाइम पे रुक जाता है। ये सब देख के वो शॉक हो जाता है। सियान बोलता है कि मिस्टर यू क्या हुआ? तो जो सीईओ बोलता है कि तुम्हारी बॉडी तुम्हारी बॉडी सूजी हुई, तुम इस कंडीशन में नहीं हो कि हम वो कर सकते हैं। और वो फिर बोलता है कि हाँ मैंने लास्ट टाइम जो किया था उसकी वजह से I am sorry, मुझे ये सब नहीं करना चाहिए था और मुझे तुमसे ये डबल रिक्वेस्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। और वो उठने लगता है। तभी उसके हाथ को होल्ड करते सन बोलता है कि it's okay, पर मैं ये करना चाहता हूँ। तो वो सोचता है कि ये क्या कितना बड़ा स्टूपिड है, इसकी बॉडी की कंडीशन इस हालत में नहीं है कि ये कुछ कर सके, पर ये इतना रेडी क्यों है। और फिर वो बोलता है कि हाँ ठीक है मेरी एक कंडीशन है, पर इससे पहले कि मैं कुछ करूँ तुम्हें मुझे पहले सेड्यूस करना पड़ेगा। आई I mean mean, मुझे ट्राई करो पर विदाउट मुझे टच किए हुए। तो ये बात सुन के ना सियान बोलता है कि हाँ आपको बिना टच किए हुए मैं आपको सेड्यूस कैसे कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ये बोलता है कि मुझे क्या पता कि तुम मुझे सेड्यूस कैसे कर सकते हो, ये तो तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। और फिर बोलता है कि ठीक है। और फिर वो अपने बॉडी को हर जगह से टच करने लग जाता है और अपने सत को भी निकाल देता है, जहाँ पर वो <laughs> ऑब्वियसली उसको देख के जो हमारे सीईओ है वो उसकी बॉडी रिएक्ट करने लग जाती है और वो अपने आप को कंट्रोल नहीं करता रहता है। और फिर बोलता है कि ओ गॉड ये मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस तरह से नहीं हो सकता हूँ, वो एक बेटा है, मेरी बॉडी ऐसे रिएक्ट कैसे कर सकती है। उसको बार बार देखने से सीईओ सोचता है कि नहीं मेरी बॉडी नहीं ऐसे रिएक्ट नहीं कर सकता है। और फिर कुछ देर बाद वो अपने शर्ट के बटन को खोलते हुए कहते हैं कि ऑनेस्टली मैं बस यही चाह रहा था कि तुम ये कर ही नहीं सकते, पर मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुम ऐसा कर भी सकते हो, और देखो मैं हार गया हूँ ना। और फिर क्या वो लोग इंटीमेट होने लग जाते हैं।
जहाँ पर ऑब्वियसली जो सिवान की हालत है बहुत ही ख़राब हो जाता है, क्योंकि इसमें दिखाया गया कि वो एक बीटा है, पर आगे चल के पता चलेगा एक्चुअली एक ये बस सीक्रेट है। तो यहाँ पर सिवान के जो बॉडी है बहुत ही ज़्यादा पेन करता रहता है, पर वो कुछ बोल नहीं सकता है। और जो यहाँ पर सीईओ हैं वो बोलते हैं कि मैं बिलीव ही नहीं कर सकता कि तुम ऐसा कुछ कर सकते हो, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम मुझे इस तरीके से सेड्यूस कर सकते हो, मुझे कोई आइडिया ही नहीं था। और वो उसके ईयर को बाइट करते हुए बोलता है कि सियोयान, मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुम इतने प्रीटी भी हो सकते हो। दूसरे साइड सियोयान की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब होती रहती है, कुछ भी नहीं कहता है।
बट बेचारा
फिर हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर उसकी जो चीफ मैनेजर आके बोलती है कि सर गुड मॉर्निंग, क्या आपको ये खाना बहुत ही टेस्टी लगता है क्या? तो यहाँ पर सीईओ बोलता है कि हाँ वैसे ठीक है। फिर उसके सीईओ बोलते हैं कि वैसे भी आप इतने बड़े आदमी हो, यानी कि एक कंपनी के सीईओ हो, फिर इस होटल में क्यों रहना? आई मीन आपका खुद का घर है, आपका बंगलो है, आपके कितने सारे अपार्टमेंट हैं, फिर आप होटल में क्यों रुकना चाहते हो? आई मीन मुझे पता है कि मैं आपकी दोस्त भी हूँ, क्या मुझे इतना भी पूछना हक नहीं है? वैसे मुझे ये बताओ कि हमेशा अल्फ़ा शादी करते हो ओमेगा से, तो आपको कोई ओमेगा मिली? मुझे बताओ इस बारे में। तो इस बारे में वो डिस्कशन बिल्कुल नहीं करना चाहता था। हमारा सीईओ बोलता है कि तुम इस तरह से क्वेश्चन कैसे कर सकते हो, तुम मुझे अपना फ्रेंड बोलते हो और इस तरह से क्वेश्चन करते हो मुझसे। तभी वहाँ पर सीईओ सीईओ आना जाता है और वो उसको फाइल देते बोलता है कि मैनेजर पार्क ने मुझे आपके लिए देने के लिए कहा है। तभी जो हमारी जो चीफ मैनेजर रहती है ना, क्योंकि वो ओमेगा रहती है, तो उसे ना फेरोमोन्स की स्मेल आ जाती है। बोलती है क्या सियोयान की बॉडी से जैकवान की फेरोमोन की स्मेल कैसे आ रही है, कहीं ये दोनों? और फिर वो मन में सोचती कि ओ गॉड don't tell me कि ये लोगों ने वो सब कुछ किया। और वहाँ पर सियोयान वापस से चलने जाने लगता है, जहाँ पर समय दिखाया जाता है कि वो अपने हाथ को बैग पे रखा रहता है और उसका जो वेस्ट है बहुत ही पेनफुल है और ये नोटिस कर लेता है जैकवान। और यहाँ पर जो हमारी चीफ मैनेजर रहती है उसको फ्लैटी आवाज़ में बोलती है कि तो क्या तुम सियोयान को लाइक करते हो? ये बातें सुन के तो पानी पीता रहता है, वो भी फंस जाता है, कफ करते बोलते क्या क्या कहना चाहती हो तुम मुझसे? आई मीन तुमने जो कहा अभी इसे वापस लो तुम इसे। वहाँ पर चीफ मैनेजर बोलती अरे मैं क्यों वापस लूँ, बस मुझे लगा कि तुम उसे लाइक करते हो। वैसे भी बटलर लोग की लाइफ में क्या इंटरेस्टिंग हो सकता है, अपने जो मालिक है उसके लिए सर्विस ही देना इंपॉर्टेंट है, राइट? और बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है कि ओ गॉड सर्विस। और उसको जो लास्ट नाइट किया था उसने वो सब यादें करता रहता है और उसको याद आ जाता है कि वो एक बीटा है और उसको बहुत ही पेन फील हुआ होगा। और फिर वो अपने खाने छोड़ के बोलता है कि I am done, मुझे अपने काम पे जाना है। यहाँ पर चीफ मैनेजर समझ आती है कि हाँ तुम्हें कौन सा काम पे जाना है, तुम्हें तो यहीं पर वापस लौट कर आना है ना।
और दूसरे साइड से सीईओ को दिखाया जाता है कि बोलता है कि हाँ उसको बहुत ही पेनफुल हो रहा होगा, वो कितना अनकंफर्टेबल है, फिर भी वो काम कर रहा है, उसको चलने में भी बहुत प्रॉब्लम होगा और उसके पीछे करने लग जाता है। जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि वो अपने कलीग के साथ जाता रहता है और उसका कलीग बस उसको हल्के हाथों से उसके बैक को टच करता है, जिससे उसको बहुत ही ज़्यादा पेन होता है और बोलता है कि क्या कर क्या रहे हो तुम। बहुत ही चिल्ला जाता है गुस्से, बोलता है कि तुम्हारी कितनी हिम्मत मिंजे, तुमने क्या किया, मेरे बैग को टच कर दिया। क्योंकि उस फ्रेंड को लग रहा था कि यार ये तो नॉर्मल है, मैं तो हमेशा उसको ऐसे ही पैट करता हूँ, पर इसको इतना दर्द क्यों हो गया। और फिर उसको बोलता है कि तुम्हें ना दर्द क्यों हो गया, आई मीन मैं तो तुमसे ऐसे ही करता हूँ ना हमेशा से ट्रीट। तो यहाँ पास जैकपान को बहुत ही बुरा लग जाता है कि यार मेरी वजह से उसको बहुत ही तकलीफ़ होती है। फिर हमें दिखाया जाता है कि उसको अपने रूम में बुलाया जाता है, बोलता है कि हे तुम क्या सुन नहीं रहे हो, मैंने कहा मेरे पास आके बैठो। बटलर यहाँ पर बहुत ही शौक हो जाता है। फिर वो बोलता है कि तुम्हें क्या हो गया है, जल्दी से अपने कपड़े निकालो और यहाँ पास मेरे पास आके बैठो। तो ये सुन के तो बहुत ही खुश हो जाता है बटलर कि ओ माय गॉड अगेन। हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है जहाँ पर वो अपने ऑफिस से निकलता रहता है और बोलता है कि ठीक है पर आज तुम मुझसे ड्राइव नहीं करोगे, आई मीन मैं वापस से अपने होटल ही जाने वाला हूँ। तो उसका जो मैनेजर रहता है कि सर पर, और तभी वो एक फार्मेसी देख लेता है, दवाई की दुकान, जहाँ पर उसको याद आ जाता है कि लास्ट टाइम उसको कितना पेन फील हो रहा था। तो बोलता है कि ठीक है मैनेजर पार्क आप घर चले जाओ, मुझे कुछ काम है। और वहाँ से उसके लिए मेडिसिन लेके आया रहता है, पर हमारा बटलर कुछ और ही सोचता रहता है। और फिर बोलता है सर पर वो, और फिर अपने कपड़े खुश होकर निकालते रहता है। और फिर वो और वो सीईओ के थाइस को टच करने लग जाता है, जहाँ पर सीईओ उसके हाथ को रोकते बोलते हैं कि तुम कर क्या रहे हो, आई I mean mean, मैं इसके लिए तुम्हें अपने कपड़े नहीं उतारने बोल रहा था, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम देखा था कि तुम्हारी बॉडी, इसलिए मैं देखो ये दवाई लेकर आया हूँ, मैं सिर्फ दवाई लगाने के लिए बोल रहा था। यहाँ पर हमारा जो बटलर है बहुत ही ब्लश करता रहता है, उसको शौक लग जा रहता है, बोलता है कि आई एम सॉरी। वो अपने हाथ को झटके से हटा देता है और उसको बार बार वो करता रहता है कि I am sorry, I am sorry, मैंने सब गलत समझ लिया, एक्चुअली मेरी गलती थी। यहाँ पर सीईओ उसको समझ नहीं आता रहता है कि इसको हो क्या गया है, और वो बहुत ही ज़्यादा मन में सोचता रहता है शियान कि शिट मैंने क्या सोचा, मैंने एक्सपेक्ट भी किया कि वो मेरे साथ, और बहुत भगते हुए वापस से जाने लगता रहता है, उस रूम से भागने की कोशिश करता रहता है। सीईओ उसका हाथ पकड़ के बोलते हैं कि तुम्हें क्या लगा था, और वो बहुत ही ब्लश करता रहता है, वो कुछ कहता नहीं है, I am sorry I am sorry, बार बार उस बार सॉरी बोलता रहता है। और सीईओ बोलता है कि तुम्हारा फेस, तुम्हारा फेस ऐसे लग रहा है जब कुछ टाइम बाद वो फट सकता है, देखो कितने रेड हो चुके हैं, मैं इतना भी लस्टफुल पर्सन नहीं हूँ जैसे तुम समझ रहे हो। यहाँ पर सीईओ, सीईओ यान बोलता है कि आप मेरा मजाक उड़ाना बंद करोगे, वैसे भी मैं इतना शर्मिंदा हूँ अपनी बात को लेके, मुझे अजीब सा फील हो रहा है, मुझे अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, मुझे यहाँ से जाने दीजिए। बट सीईओ बोलता है कि हाँ पर पहले दवाई लगा लो उसके बाद चले जाना। तो आज का ये क्यूट पार्ट यही ख़त्म होता है। I hope you like this video, thank you for watching.